Hello dear friend, this is Payal Gupta and स्वागत है आपका Universe Cognition में। आज के इस वीडियो में हम transparent selection and universe selection के बारे में सीखेंगे। सो देखते हैं transparent selection का यूज़ हम क्यों करते हैं। मान लीजिए हमें ये अपनी इमेज को जो हमने आईज एंड माउथ हमने ड्रॉ किया है उसको हमें यहाँ पर पुट करना है। ओके, पुट करना है तो इसके लिए हम सिंपल अगर सिलेक्शन कर रहे हैं, सिलेक्शन करने के बाद इसको उठा के पुट करें तो जो बिहाइंड वाला हमारी जो ड्राइंग है वो रही है हमारी हाइट। लेकिन अगर हम यहाँ पर सेलेक्ट के नीचे यहाँ पर transparent selection को ऑन कर देंगे, ओके, सो ये देखिए हमारी बिहाइंड की जो ड्राइंग है वो भी शो हो रही है एंड जो हमारी बैक ड्राइंग है वो भी हमें शो हो रही है। ओके, सो हमारी transparent selection का यूज़ ये हो गया। एंड सेकेंड transparent selection का यूज़ हमारा ये होगा कि जैसे ये हमारी कॉपी है, ओके, इसको हमें सिलेक्ट करना है, सेलेक्ट किया एंड यहाँ पे transparent selection को ऑन करना है। उसके बाद इसके मिडिल में जाना है एंड शिफ्ट बटन प्रेस करना है। शिफ्ट बटन प्रेस करके हमें क्लिक करके माउस को ड्रैग करना है। तो ऐसे ही देखिए ये हमारा ऐसी कॉपी हमारे आती जाएंगी। ओके, एंड ऐसे ही हम ड्राइंग ड्रॉ कर सकते हैं। ओके, तो इसके लिए हम कोई अदर शेप लेके ड्रा करते हैं। ओके, जैसे मैंने ये लिया, स्टार लिया। अब इस पे हम इसको हम करेंगे सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से देखेंगे transparent selection है हमारा ऑन, एंड अगर नहीं ऑन होगा तो हम करेंगे इसको ऑन। उसके बाद हम शिफ्ट बटन को प्रेस करके अपने माउस के क्लिक बटन को ड्रैग करेंगे। ये देखिए ऐसी होगी हमारी ड्राइंग ड्रा। ओके, उसके बाद आता है हमारा यूनिवर्स सिलेक्शन। यूनिवर्स सिलेक्शन का क्या मतलब होता है हमारा? यूनिवर्स सिलेक्शन में हमारा जो एरिया हम सेलेक्ट करेंगे उसके अलावा हमारा अदर एरिया सिलेक्टेड हो जाएगा। आई मीन that मान लीजिए हमने इसको सेलेक्ट किया, फ्री फ्रॉम सिलेक्शन से इसको किया हमने सेलेक्ट। ओके, सो हमारा इतना हुआ सेलेक्ट। अब यहाँ पे सिलेक्शन पे जाएंगे एंड जब यूनिवर्स सिलेक्शन करेंगे सो जो हमारी आई थी वो हो गई है हमारी अनसेलेक्ट एंड उसके अलावा जो भी है इस ड्राइंग पेज पे वो हो गया हमारा सेलेक्ट। तो डिलीट करके देखते हैं, डिलीट। सो ये देखिए जो हमारी अदर ड्राइंग थी वो हो गई हमारी डिलीट एंड जिस जो हमने सेलेक्ट किया था वो हो गया अनसेलेक्ट होके वो हमारी अभी ड्राइंग यहाँ पे है। ओके, सो आई होप आपको transparent selection and universe selection के बारे में डिटेल में समझ में आ गया होगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बने रहिए हमारे चैनल पर। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।